फ्रेंड्स नमस्कार, मैं हूं आपका फ्रेंड Kamal Nandlal और मैं आप सभी दर्शकों का वेलकम करता हूं आप ही के अपने चैनल Kamal Nandlal पर, यूट्यूब, फेसबुक और आईजीटीवी नेटवर्क पर। दोस्तों, हम आपके लिए लेकर आए हैं चमत्कारी टोटके। जी हाँ, हमारा स्पेशल सेगमेंट चमत्कारी टोटके। ये टोटके आपके जीवन से जुड़े हुए हैं, आपके जीवन की समस्याओं से जुड़े हुए हैं और हम विशेष विशेष सब्जेक्ट्स पे लेके आते हैं। और कभी-कभी आपने देखा होगा हमने नवरात्रि पर भी टोटके दिए, तो अब हम लेकर आए हैं आपके लिए बहुत ही विशेष और ख़ास हनुमान जी के चमत्कारी टोटके बदल देंगे आपकी पूरी ज़िंदगी। जी हाँ, हमारा आज का विषय ये है। हम हनुमान जी के टोटके क्यों बता रहे हैं? क्योंकि हनुमान जयंती, जी हाँ, विशेष पर्व आने वाला है और पूरा चैत्र का महीना जो होता है ना, ये हनुमान जी के पूजन और देवी के पूजन के लिए विशेषम माना गया, विशेष, सबसे ज़्यादा विशेष, विशिष्ट माना गया है। आइए इस बारे में बात करते हैं कि कैसे हनुमान जी के चमत्कारी टोटके बदल देंगे आपकी पूरी जिंदगी। देखिए, चैत्र का महीना देवी के साथ साथ हनुमान जी को भी समर्पित है। साल 2022 में हनुमान जयंती, जिसे हम हनुमान जन्मोत्सव बोलेंगे, क्योंकि जयंती नहीं बोलना चाहिए, जन्मोत्सव है, क्योंकि हनुमान जी अमर हैं। जी हाँ, इसलिए जन्मोत्सव है। तो हनुमान जी का जन्मोत्सव का जो पर्व है वो शनिवार 16 अप्रैल 2022 को मनाया जाएगा। शास्त्रों के अनुसार हनुमान जी एकादश रुद्र अवतार हैं, भगवान शंकर के अवतार, ग्यारहवें अवतार, आठवें अवतार भैरव कहे गए हैं। और माता सीता के आशीर्वाद से हनुमान जी को अमर तत्व प्राप्त है, अमर तत्व। शास्त्रों में हनुमान जी से संबंधित कई ऐसे सरल उपाय बताए गए हैं जो कि करने से हनुमान जी प्रसन्न हो जाते हैं। ये जो पूरा महीना है, इसके अगले वाले हफ्ते में तो हम आपको राशि अनुसार कुछ उपाय बताएंगे, लेकिन ये जो विशेष पूरा हफ्ता है आपके पास में, तो वो सभी मनोकामनाओं को पूरी करेगा, क्योंकि हनुमान जी का बर्थडे बस आने ही वाला है। आइए जानते हैं हनुमान जी से संबंधित कुछ खास उपाय और टोटके जो आपकी पूरी जिंदगी को बदल देंगे। आइए जानते हैं। <clears throat> देखिए, हनुमान जी <clears throat> भक्त वत्सल कहलाते हैं, तो ऐसे में बहुत सरल सरल टोटके होते हैं। क्या करें? मंगलवार को जटायुक्त यानी कि जटा वाला पानी वाला नारियल रोगी के सिर से 21 बार वार कर क्लॉकवाइज हनुमान मंदिर में चढ़ाएं और हनुमान जी के उल्टे पांव का सिंदूर, जो हनुमान जी का लेफ्ट पांव है, उसका सिंदूर रोगी के मस्तक पर लगाएं, रोगों से निश्चित मुक्ति मिलेगी। मंगलवार और शनिवार को किसी भी हनुमान मंदिर में ग्यारह ग्यारह जो है वो काले उड़द के दाने, सिंदूर, चमेली का तेल, फूल प्रसाद आदि अर्पित करें। इससे जितनी भी बाधाएं उनसे मुक्ति मिलती है, बाधाएं, हर्डल्स जो हैं वो दूर होती हैं।
रोज रात को सोते समय हनुमान जी के सामने मिट्टी के दीपक में, घर में ही मिट्टी के दीपक में सरसों के तेल का दिया जलाकर हनुमान चालीसा का एक बार पाठ कर लें। इससे क्या होगा, दुर्भाग्य दूर होता है। हनुमान जी रात्रि के देवता हैं, दिन के समय में वो राम जी की सेवा में रहते हैं। मंगलवार और शनिवार को ग्यारह पीपल के पत्तों पर लाल चंदन से श्री राम लिखकर हनुमान जी को अर्पित कर दें, जीवन के सारे दुख दूर होते हैं। नारियल पर लाल चंदन से स्वास्तिक बनाकर हनुमान मंदिर में अर्पित करके ऋण मोचक मंगल स्तोत्र का पाठ करें तो कर्जों से निश्चित मुक्ति मिलती है। मंगलवार या शनिवार को सिंदूर लगे नारियल पर, थोड़ा सा सिंदूर लगा ले नारियल पर, तो सिंदूर लगे नारियल पर एक सिक्का रखकर अपने अंगूठे में सिक्के को दबा लें ऐसे, और सिंदूर लगा हुआ नारियल है रखकर दुकान से सात बार उसे उसार लें या वार लें, घुमा लें सात बार, और ये हनुमान मंदिर में चढ़ाएं। इससे धन लाभ तो होगा ही, अगर कोई बाधा भी है धन अर्जन में वो भी दूर होगी। मंगलवार या शनिवार को लाल कपड़े में नारियल और गेहूं बांधकर हनुमान मंदिर में चढ़ा दें। इससे मंगल और शनि के अशुभ प्रभाव जो हैं वो दूर होंगे। कहते हैं ना, मंगल को जन्मे मंगल ही करते मंगलमय भगवान। जय हनुमान। अब हनुमान जी की पंचोपचार पूजा करके श्री रामचरितमानस में वर्णित सुंदरकांड का पाठ करें। इससे धन आगमन बाधा रहित बनता है। और विशेष अगर ये ना कर पाएं तो हनुमान स्तवन का पाठ कर लें। बड़ा इजी है। प्रणव पवन कुमार खलबल पावक ज्ञान घन जासु हृदय आगार बसी हिम राम सर चापधर अतुलित बलधामम हेम शलाब देहम धनुजवन कृशानम ज्ञानीनम अग्रगण्यम सकल गुण निधानम वनारणम धीशम रघुपति प्रिय भक्तम वात जातम नमामि। गोष्पति कृतवारिशम मशकी कृत राक्षसम रामायण महामाल रत्नम वंदे नीलात्मजम अंजना नंदनम वीरम जानकी शोकनाशनम कपिशम शहंतारम वंदे लंका भयंकरम। थोड़ा बड़ा है, इसे पढ़ लें, आपको याद हो जाएगा। मंगलवार या शनिवार की अमावस्या जब पड़े, जब भौमावस्या पड़े या शनि अमावस्या पड़े, तो हनुमान जी का षोडश उपचार पूजन करके मंदिर में सिंदूर का चोला चढ़ाएं। कष्ट क्लेश जो हैं वो नष्ट होंगे। मंगलवार और शनिवार को हनुमान मंदिर में जाकर ग्यारह बार हनुमान चालीसा का पाठ करें। सिंपल, संकट का मोचन होगा। तभी तो उन्हें संकट मोचन कहा गया है। संकट मोचन नाम तिहारो। दक्षिणमुखी हनुमान जी की पूजा करके उन पर गुड़ चने का भोग लगाएं।
घर में ही, तो परेशानियों का अंत होता है। और आखिरी, मंगलवार और शनिवार को हनुमान मंदिर में पान का बीड़ा अर्पित करें, सबसे इजी उपाय है, इससे आर्थिक संकट दूर होते हैं। तो दोस्तों, अगले सप्ताह स्पेशल आपको उपाय बताएंगे, राशि अनुसार बारह उपाय बताएंगे आपको। इस बार भी बारह उपाय बताएं और कल आपसे फिर मुलाकात होगी नई स्पेशल सीरीज़ के अंतर्गत। आज के लिए बस इतना ही। जय श्री राम, जय हनुमान, और इजाज़त दीजिए और देखते रहिए आपका ही channel Kamal Nandlal YouTube, Facebook और आईजीटीवी नेटवर्क पर। इजाज़त दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।